संदीब लायमी छाने संगा हात मिलाइनन इसकर्लैन का खेलाडिले नेपाल को जतिके भीचालो जादा किन भयो टर्की माश्रवनास बालकोट माँ प्रचन्दाले भने राष्ट्रपती संगा स्वामति उन्छा बालकोट माँ चिने राष्ट्र उली बीच भेट पारता अवसुनोज पूरा समचार संदीब लायमी छाने संगा हात मिलाइनन इसकर्लैन का खेलाडिले किन आई सीसी बीच्टकप लिक दुई को सिर्श टीम इसकर्लैन लायने पाले सुक्रबार तीन क्रिकेटले पराजित गरियो किर्तिपूर इस्तित त्रिवी मैदान मां इसकर्लैन ले दियेको 255 रनको लक्षे ने पाले साथ विकेट गुमाये रा 40 उबर्मः पुरा घरिक ठियो खेल शके पासी बोलिंगं गरिर एकू टीम का खेलाडी जम्म भयरा मीदान बाटा पिविलेन तर्फा जाने रर बैटिंगरा एक टीम का खेलाडी पेविलेन बाटा मैदान तरफा जानी गर्छन तीव बीच म दूबए टीम का खिलादी हात मिलाये रा एक अरकालाय सम्मन प्रकट गर शन तरह शुक्रो भार इसकड लैन का खिलारी ले नेपाल का लेग-पीनर संदीब लाइम चाने संगा बने हात मिलाये नन अन्तीम मा रही का संदीप संगा हाथ ना मिलाई पनी इसकोलान का खिलारी ले अरू नेपाली खिलारी संगा भने हाथ मिलाई का थिये बलतकार को अभियक का बीश मा टीम मा फरके का संदीप को विश्रे मा ये सगी क्रिकेट इसकोलान ले परस्ण गड़ी को थियो जस्म क्रिकेट इसक लेंड ले आफु अरू संधीब को कानूनु इस्तिती बारे जनकार रहे को बताए को थियो साथे सबै खाल को दुर बेभार बीरुद्या क्रिकेट इसक लेंड रहे को प्रतिकलिया थियो नेपाल को जत्यके मिचालो जादा कीन भाय टरकीम शर्वनास सर गुम्नावाई को छुछ सर गुम्द वरी परिका पुराना सांग रचland कती को एन भाईक छो, एन भाईक छो बने यका पुराना धूंगे श्तम्बाव धूंगा का पिलार याद गर नु भाईको वला, तरती दूंगे श्तम्बाको तलो वाग अर्थाथ जगमा के उन छा कहेले हेकर राखन भाईक निजी घर मा समेद धुंगा को पिलाराक दा, गार्डा जग मा धुंगा के कचुवा राखने चलन छो, जट्टा हेदा इस्तो तेखिन छा, माना यो कचुवा को आपनो धार्ट माथी पिलार को सम्पुर्ण भार भार्बोगे को छो रतेसले, टेक ठीक संतलन मा राहिको छो, काठमन्डा को संगरचनमा निर्मान कचुवा संग को शाइनो इती प्रकर्थियो, गर्बनो दा जग को सब बंदा तलो भागमा सुन को सानो कचुवा को मुर्ती प्रतिस्थापन गरने रा तेहिं मुर्ती मा थी पहिलो इन्टाराकने चलन धियो, अब तापाइना लागे तोला काटमन्ड़क भवतिक संग्रचनर कछुवाले कछुवाक के नाता येश को पचारी एवटा कथा छा पिर्थिभीक को गर्वमोनी एवटा अतेंते विशाल कछुवा छा त्यो कछुवाक को पिर्थिभीक संपुर्ण भार आपना चटान भंदा शक्ता ध्हार्ट मा बोकिक उन्छा पिर्थिवी कश्वा को धार्ट माथी बशीर आपनो गतिमा नियमित कुमिरांचा, पिर्थिवीला ठीक ठीक संतलन मा राखने रयता उती, पटकिना नदीने जिम्मा कश्वा के उन्छा, तरह कश्वा पनी तप्रानी हो, उसले पनी भोग पैस लाग्छा, बिला बिला जबा पिर्थिवी को भाले कशो को धार्ट दुक्छा, रौ उ चल्मलाव सा, जबा कश्वा चल्मलाव सा, पिर्थिमे मुइ बढ़ि चल्मलाये बढ़ि उती बढ़ि उन्छा, बिगत कम्हिचा ले चुरे फेत को कुन-कुन इस्षामा चीरा पैरे भनेर, पता लगाना भ नेपाल टर्की दुबै भिंचालो गईर अने प्रुवत छेत्र में पर्छान, फड़क एती हो यह टर्की जस्तो जमीन को सता नई चीरा पर्ना बने आठ मेगने चूट भन्दा ठोलो भिंचालो जान पर्छा, तरह जमीन चीरा न परे पनी टर्की में जस्तैस्षर बर्नास नोस बने रा, आमीले आपना बहुतिक संग्रचन हरू भिंचालो प्रतिरो दात्मक बनानो जरीर छा, फिन बने जुन दिन भिंचालो को कमपन फुट्षा, त्यो दिन न कछुवाले काटमंडाव जगाउने चा, न फशाई डन्दियो तको प्रथनले तर्की को रक्षे ग संगको बेट बारता पची प्रदानमंत्री प्रचंडले गाटमंदन न भदकीने दाभी गरे, गाटमंदन भदकीन दाईना राष्टापती को विश्यम पनी केही दिन में टुंगो लाक्षा उनले भने, गाटमंदन अबद दल हरू एकाई ठांडाएको उनको भनाई चा, राष्टापती शहमती न जुटे पछी पच्छिल समय प्रचंडा रा ओली को भेट बाक लिएको छा, दिन बिडायर उनियरू बाल वाटार वा बालकोट मा भेट गाट गर दै आएका छन, प्रधानमंत्री प्रचंडले राष्टापती मा राष्टे शहमती गने अडान ल अली राष्टी न जुटत चंड़ भीग भेट बारता भाईको छा, शक्रबार बालकोट मा उनियरूद बिडाट भाईको हो, उनियरूद बिडायर दिपच्छिय इतका विश्चय मा छलफल भाईको हो, राष्टापती निर्वाचन बारे अली संगा जीगेंशर आहेको, शुरोत को भणाईच, राष्टापती निर्वाचन का कारण सता गटपन्ण संकटमा रहेको बिला, राष्टापती बिज बारताले अर्थापन रुपमा हेरी रहेको छा, आजमात्य प्रधानमंती प्रचंड राष्टापती को भीशेमा टूंगो लगाउना बालकोट पुराने प्रष्टाप दोहराय का थिये, ए माले अदच्य उडिले प्रुव शहमती को पालान गर्नो पर्ने अर्डानले का थिये, प्रधानमंदी प्रचंड ले राष्टापती में राष्टे सहमती उने रा गर्ण बंदन पनी नवथकी ने दावी गदे बालकोट मा भा प्रण बंदन प्रचंड परिशालन गर्ने निर्नय वही को छा, सम्भाईदानिक परिशत को कानूनी ब्यवस्ता परिमार्जन करिंदाई बैठक पर्स्ता कम्ती में चार्जना हुने पर्ने, राष्टाप प्वती निर्वाचन परसंगले सरकार उथल वथल हुने देखिन झाल झिल्वाचन झाल